Hello friends, recipe pitaara channel में मैं रंजू जी आप सबका स्वागत करती हूँ। फ्रेंड्स, आज हम बनाएँगे भरवा बैगन मसाले। तो थोड़ा सा डिफरेंट तरीके से मैं बनाऊँगी। तो बैगन में भरने के लिए मैंने मसाले तैयार किए हैं, जिसमें मैंने लिया है चार चम्मच साबुत धनिया, एक चम्मच मेथी दाना, एक चम्मच जीरा, एक चम्मच अजवाइन, आधा चम्मच सरसों के दाने, एक चम्मच मंगरेल। सरसों के दानों को छोड़कर बाकी सभी मसालों को मैं भून लूँगी। तो सरसों के दाने हटा देती हूँ। तो बहुत हल्का सा मुझे मसाले भूनना है। इतने सारे मसाले बैगन के लिए नहीं हैं और जो मसाले बच जाते हैं तो बाद में उसे हम सब्जियों में प्रयोग में ला लेते हैं, इसलिए मैं मसालों को थोड़ा सा ज़्यादा बना रही हूँ। तो मसालों से एक अच्छी खुशबू आने लगेगी तब तक मुझे मसाले को भूनना है और हल्का सा मसालों का कलर भी चेंज हो जाए। तो मसाले भुनकर रेडी हो गए हैं। अब इसे मैं ठंडा होने के लिए रख देती हूँ। और मैंने 400 ग्राम बैगन लिया है। बैगन को मैंने कटिंग कर लिया है। तो साबुत बैगन धो करके ही काटें। तो इस तरह से चार भागों में मैंने कट कर लिया है बैगन को और ऊपर से थोड़ा सा भाग लगे रहने देना है। इस तरह से सारे बैगन हमने कट कर लिए हैं। तो भुने हुए मसाले को मैंने पीस लिया है। उसमें से मैं चार चम्मच लगभग मसाले ले लेती हूँ। बैगन को भरने के बाद इसमें से कुछ मसाले बच भी सकते हैं। तो चार चम्मच हो गए हैं। और इसके साथ ही मैं इसमें भर कर एक चम्मच ले लेती हूँ लाल मिर्च का पाउडर और एक चम्मच ले लेती हूँ हल्दी पाउडर और बैगन के टेस्ट के अकॉर्डिंग मैं इसमें ले लूँगी नमक। या तो या कहें कि हम डेढ़ चम्मच नमक ले लेंगे और इन सभी मसाले को मिक्स करेंगे। और इसके साथ ही मैं इसमें लूँगी दो चम्मच सौंफ का पाउडर। मसाले में मिक्स करेंगे और उसके साथ ही लेंगे इसमें दो चम्मच अमचूर का पाउडर। तो इस तरीके से बैगन बनाकर आप ज़रूर ट्राई करिएगा। यह मसाला बैगन की सब्ज़ी आपको बहुत ही पसंद आएगी। तो अमचूर पाउडर भी इसमें मिक्स कर लेंगे और इसके साथ ही मुझे बैगन को भर लेना है। तो बैगन को जिस तरह से मैंने कट लगाया था, उस पर इस तरह से हल्के से मसाले भरने हैं। तो इसी तरह से सारे बैगन भर लेंगे। तो इस मसाला बैगन की रेसिपी बनाने से पहले यदि आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ वीडियो के नीचे दिए गए लाल सब्सक्राइब बटन को क्लिक कर बेल आइकन की घंटी को प्रेस करें, जिससे मेरे द्वारा शेयर की जाने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुँच सके।
इधर मैंने पैन में तेल गरम होने के लिए रख दिया है। उसमें एक एक बैगन को इस तरह से डाल दूँगी और बैगन को उलट पलट कर लगभग 80 परसेंट पक जाने तक पकाऊँगी। तो बैगन लगभग पक चुके हैं, अब इसे मैं तेल से बाहर निकाल लूँगी। और इसके साथ ही मैंने लिया है दूसरा पैन। उस पैन में मैं तेल डालूँगी। भरवा मसाला बैगन की सब्ज़ी को यदि आप सरसों के तेल में बनाएँ तो ज़्यादा अच्छा होता है। तो तेल काफ़ी गर्म हो गया है। इसमें मैंने आधा चम्मच जीरा डाल दिया है और लगभग दो चम्मच हरी मिर्च और लहसुन को थोड़ा सा मोटा कुटा हुआ। और इसके साथ ही लगभग डेढ़ सौ ग्राम प्याज लंबे स्लाइस में कटे हुए। तो इस तरह से डाल करके प्याज का कलर चेंज होने तक भुनेंगे। यदि आप चाहें तो इसमें प्याज का पेस्ट बना करके भी डाल सकते हैं। तो देखिए लगभग कलर चेंज हो गया है प्याज का। तो थोड़ा सा और भी सॉफ्ट होने देना है प्याज को। एक से डेढ़ मिनट तक मुझे और भी भुनना है। तो लगभग एक से डेढ़ मिनट हो गए हैं। इसके साथ ही मैंने दो से तीन बड़े साइज़ के टमाटर कटे हुए लिए हैं। तो टमाटर को मैं इसमें डाल दूँगी और प्याज के साथ इस तरह से मिक्स करूँगी और ढक करके लगभग एक से दो मिनट के लिए पकने दूँगी। तो लगभग एक से दो मिनट हो गए हैं। तो इसके साथ ही मैं इसमें डाल दूँगी नमक, जिसे टमाटर थोड़े जल्दी से गल जाते हैं, और डाल दूँगी एक चौथाई चम्मच हल्दी। और इस तरह से मिक्स करके ढक करके तीन से चार मिनट तक या टमाटर को अच्छी तरह से गल जाने तक पकाना है। तो एक बार फिर से टमाटर को चेक कर लेती हूँ। तो मुझे लग रहा है कि टमाटर काफ़ी अच्छे से गल गए हैं। अब इसे मैं स्पेचुला से इस तरह से मैश कर दूँगी। या तो आप चाहें तो पोटैटो मैशर से भी इसको मैश कर सकते हैं, क्योंकि काफ़ी तेल रिलीज़ हो रहा है। और इसके साथ ही मुझे इसमें कुछ मसाले भी डालने हैं। तो आधा चम्मच लिया है मैंने गरम मसाला, आधा चम्मच धनिया का पाउडर, आधा चम्मच लाल मिर्च का पाउडर। अगर आप इसमें मसालों को थोड़ा सा कम या ज़्यादा करना चाहते हैं तो कर सकते हैं। तो बैगन को मैंने एक बार पहले से भी पका लिया है। तो मैंने 80 परसेंट बैगन को इसीलिए पकाया है क्योंकि बाकी जो पकने के लिए बैगन बचे हुए हैं वो इस मसाले के साथ पकेंगे। तो मसाले जलने ना पाए, इसलिए मैंने इसमें थोड़ा सा पानी डाल दिया है और मसाले को अच्छे से एक बार और भून लिया है। तो देखिए मसाले काफ़ी अच्छे से भून चुके हैं, खुशबू भी बहुत अच्छी आ रही है। तो इस तरह से आप भरवा बैगन मसाला अपने फैमिली को बनाकर ज़रूर खिलाइएगा। तो देखिए कितनी अच्छी खुशबू आ रही है। अब इसमें हम ऐड कर देंगे पके हुए बैंगन को और एक एक करके इस तरह से बैगन डाल दूँगी और इसी मसाले के साथ बीच बीच में चलाते हुए लगभग चार से पाँच मिनट तक मुझे और भी पकाना है। ग्रेवी के साथ जब भी बैगन को पका रहे हों तो ढक करके पकाएँगे तो सब्ज़ी की खुशबू बरकरार रहेगी। तो इस तरह से मैं इसे ढक देती हूँ। और अब बैगन को चेक कर लेते हैं। तो देखिए, ग्रेवी वाली बैगन की सब्ज़ी बन करके रेडी है। अगर यह बैगन की रेसिपी आपको पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक करने में कोई भी कंजूसी ना करें, क्योंकि हम आपके लिए बहुत ही मेहनत से यह रेसिपी तैयार करते हैं। और अपने फैमिली ग्रुप और फ्रेंड ग्रुप में शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें। तो यह रेसिपी आप भी बनाइए, खाइए, खुश रहिए। मिलते हैं अगले वीडियो में एक नई रेसिपी के साथ।